ओम श्री साई राम साई प्रेम वानी के हमारे आज के प्रसारण में आप सब का स्वागत है आज हम आप सब के लिए लेकर आए हैं सुमधुर कारेक्रमों की अनूठी श्रंखला आज की प्रसारण में आप अवतार वानी के अंतरगत हमारे साई विशय पर श्री भगवान द्वारा दिये गए एक दिव्य संदेश का एक भाग एवं भजन सीक्षा के अंतरगत एक भजन गायन सीखेंगे हम प्रेम आवतार श्री सत्यसाई प्रोग्राम के अंतरगत दिव्य जीवनी सत्यम शिवं सुंदरम पुस्तिका में वढ़नित भगवान बाबा के अलोकिक जीवन काल के कुछ प्रसंग के साथी साथ साई का प्यार जीवन आधार कारेक्रम के अंतरगत एक मनोरम भेट वारता भी प्रस्तूर करेंगे तो चलिए कारेक्रम का शुभारंब करते हैं अब प्रस्तूत है हमारा लोकप्रिय कारेक्रम साई का प्यार जीवन आधार आज इसके अंतरगत हम भगवान बाबा की पूर्व छात्रा रह चुकी सुश्री किरन बाला जी अरोडा के साथ हुई हमारी भेट वारता का आठवा भाग प्रस्तूत करेंगे किरन जी भगवान बाबा के अनन्त पुरस्थित महा विद्याले संकाय के हिंदी विभाग में अपनी सेवाएं श्री चर्णों में अर्पित कर रही हैं उस समय पूरे विश्व में स्वामी को मानने वाले हैं पर उसको भी मतलब उत्तर दे कर किसी प्रकार से सही करने का प्रयास उन्होंने किया यह बहुत हमें अभी भी हिला देता है तो इस प्रकार से स्वामी फिर ने उटी में समकोस रखा और उन दिनों वेंकरटोशन इंवस्टी के मकी परिक्षाएं बड़ी गैप के साथ हुआ करती थी और मेरी क्लास के जो उन दो चार बच्चे जाने वाले थी उनको के वो लास अंत के साथ दिनों में ही अफसर परापत होने का अवकाश रह गया था क्योंकि हमारी परिक्षाएं लंबी होती रहे है बाकि बच्चे चले गए थी हम छे बच्चे बच्चगे थे पांच बच्चे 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 थे जिनको की बीच में जाना था परिक्षा लिखने के बाद और उधर समग को उटी में शुरू हो चुका था पर स्वामी की फिर से फ्रेम का देखो कोई असीम फ्रेम जब मैं अपने रूम नंबर फाइव नीचे रहा करती थी मैं वो एक खिड़की बंद नहीं होती थी पुरा होस्टल बंद हो चुका था हमारा दो-चार कमरे ही खुले थे जिसे बच्चों को अंतिम परिक्षा दे कर जाना था तो वो लोहे के तुम्हें पता है लोहे के फ्रेम के साथ खिड़किया है तो वो बंद नहीं होती थी बड़ी जोर से मैंने खीच कर बंद करने का प्रयाज किया तो मेरा दाहिना जो अंगूठा था उस फ्रेम के बीच में आगया बहुत दर्द बहुत दर्द पर फिर जाना था हम चलेगे रेल में वो भी नहीं थी लाइट भी नहीं थी पता ही नहीं चला इसका क्याल है सुबा उठकर देखा तो यह बिल्कुर मोटा सा होकर सूच कर नीला हो गया था बहुत दर्ड थी और कोई कहीं पर कोई दवा दी लेने का भी समय नहीं था हम पहुचे वहाँ पर तो स्वामी ने अपनी कार जिसमें ट्रावल करते तो उसके साथ वी आपी जो कार आते थी अपनी कार स्वामी ने भेजी हमें बस स्टैंड से पिक अप करके अपने आश्रम तक पुलाने के लिए सोचो हम इसके काविल भी थे क्या की दया देखो और मैं वहां पोची तो इतना अंग उठा खराब मैं लिखने ही पा रही थी कोई नोर्स लास्ट में बैठते थी पर ये एक मिर लिए बहुत अच्छी सोईदा हो गए क्यों मैं लिखती नहीं थी तो मुझे स्वामी को इनलगातार देखती रहती स्वामी दुनों वहां बैठी जाया करते थी और सारे लेक्चेर्स में स्वामी बैठा रहा रहा नग देखती पर उटी समकोस से पहले एक बर जब भगवान अननतपुर आये थी तो उन्होंने ये प्रयास किया कि हम कुछ लड़कियां भाशन दें अपने साथ भगवान दो ऐसे विद्यार्थिया लड़कों को लेकर आये थे जो अच्छा भाषन दिया करते थे और हमें तोड़ी दूर पर उनको खड़ा करके शाम को कॉलेज लॉन में जब हम बैठा करते थे भजन के लिए अमें के साथ बात करने के लिए उनसे भाषन दिलवाई ताकि आपको एक ट्रेनिंग से बिचा है ताकि हमें थोड़ा सा पता चले किस तरह प्रिश्टरकार से बोलना है कैसी मतलब अपने भाषन को तैयार करना है तो हमें प्रोट सहान देने के लिए तो उन दो बचों ने अच्छा भाषन दिया जो दूसरा भाषन देने वाला लड़का था उसने अपने भाषन में ये कहा कि इन दिस वर्ल देर्स अ बिज्जे जेलेसी और बाद में उसने इस जेलेसी को हमारे साथ संबद करके कहा कि लड़की हमेशा लड़कों से जलस फिल करती है और इसलिए स्वामी से जिद किया करती है कश्मीर का हमारा प्रोग्राम स्वामी ने बदल ले लिया और अब उटी में हो रहा है समको अगर यह लोग ऐसा ना करें तो हमें और भी चांसेस मिल सकते हैं स्वामी के सामने ही और स्वामी बार बार इशारे कर रहे थे हमें देखो तो क्या बोल रहा है खूब उसका रहे थे और मुझे बहुत उकसाया उन्होंने मैं बिल्कु सामने स्वामी के नाग की सीथ पर नीचे बैठी थी मुझे बहुत सौमी ने बहुत खुसा, दीको क्या बोल रहा है, दीको क्या बोल रहा है तो मेरे मन में बहुत गुसा रहा था और चहरे पर पूरा लक्षित हो रहा था कि मैं बहुत, you know, तडप रही हूँ, कुछ बोल ले क्लिए, कुछ इसका उत्तर देने कलिए तो स्वामी ने का आप बो ऐसे से इशारा करके कहा कि तुम भी तैयार हो जाओ तुम भी तैयार हो जाओ आकरमन के लिए खेल किया करते थे उन दिनों ऐसा करते थे बिंदावन जाते थे उन दिनों प्रशांत रिल्या में तो कोई कॉलेज था ने, कुछ नहीं था, जंगल था सब यहां पर, पर्ति और गोकलों के बीच में कुछ नहीं था प्रिंदावन जाकर हमारे भक्ति के बारे में गुर्णगान करते थे, यहां करून के बारे में गुर्णगान रहे थे, हम दोनों प्रिंसिपल और वार्दं से स्वामे नीए का ऌई लडगियों को भी तयार होना चाहिए है कोई ऐसा बच्चा जो बात कार सकता, भी तयारी कर भाओ भी प्रैक्टिस कर भाओ जौरूर इनको भी तयार करो और वो बिचारी पूछे जाएं कोई बोलो, कोई बोलो, कोई तैयार नहीं अचानक इस प्रकार से बूचने से किसी की मन में तैया, मनस्त थी ऐसी नहीं थी कि बोल सकें, वो भी इस प्रकार से सुनने के पश्चाट जो अच्छा बोलते थे लड़के, तो कोई नहीं उठ रह पर स्वामी आवारे अंदर अर्तात अंदर की जो ये लक्षन होता है जो ये चेष्ठा होती है उसको प्रोचसान देना जाते थे कि चलो हम भी तैयार हूँ तो हम कोई भी तैयार नहीं था उठकर फिर अल्टिमेटली एक लड़की जो अच्छा बोल लेती थी अंग्रेजी में कभी कभी उसको जबर दस्ती करके वो उसने दो तीन मिनट बात करे वो बैट गए फिर स्वामी ने का और कोई और कोई और कोई तैयार ना हो तो स्वामी तो उसका तुम बोलो मैं को आध़तनी हूँ दिनो मैं अग्रेजी में बात नी करते ती फर राटे से तो मेरी महन ने लता ने कहा स्वामी अंग्रेजी में तो इतना अच्छा बोलनी पाएगी शायद घभरा रही है हिंदी में इसको बोलने को बोलो तो शायद बोल सके फर जाला लेने के यह पहले हां। और इस भीच हुआ आई, कि मैने इंदी में शुरू किया दोचार बाकियों के पश्चात में अंग्रेजी में शुरू होगे और बोलती रही बोलती थी फिर अचानक मुझे लगा रही मैं अंग्रेजी में बोल विटी मैं रुख गई खोजे आंसों बहने लगे, स्वामे की करणा और प्रेम के बारे में चर्चा करते करते में रोने लगी, और रोते रहते स्वामे के चर्णों में गिर गई, और स्वामे का नमस्कार, स्वामे ने मुझे उठाया ने, कितनी देर तक मैं अपने आंसों से स्वामे की चर्णों को कुछ नहीं कहा है, चुब चाहँ आप यो आखाश की और देखते वे बोले, आनंद वाश्प, these are bliss drops, कहकर स्वामी ने फिर, हमें बस शांती से स्वामी बैठे रहे हैं, हम स्वामी का दर्शन करते वे, स्वामी को अपने आँखों से लेते रहें, बड़ी शांत वातारों में दस-पंदरा मिन बैठे रहें, उसके बाद हमने आड़ी की, बहुत ही सुंदर रहें, बहुत ही सुंदर रहें, बहुत ही बस चाहत, फिर मैंने उटी सामको उसमें बात की थी, स्वामी को अच्छा भी लगा था, स्वामी ने नमस्कारा दे दिया, और बीच में उड़कर स्वामी थोड़ी देर के लिए, मुझे लगा रहें, स्वामी को शाद पसंद नहीं मेरी बात, या मेरा बोलने का तरीका, इसलिए स्वामी उटकर चले के, मन एकदम से दुखी हुआ, तो दुख में क्या हुआ, मैंने आप स्वामी ने सुन रहें, तो किसके लिए बोलना ह मुझे, तो मैं तुरन शाट करते करते इतना छोटा कर दिया कि वो पांच-दस मिरट में खतम हो गया, मेरा बाशन, और स्वामी भागते में नीचे आए, इसलिए तो जल्दी खतम कर दिया, फिर पहले और बात में बोलने वाले को स्वामी नमसकर दिया, करते थे, स्वामी का, बात करने का, तेलगु सीखने का, और भगवान के प्रती जो आकर्शन था, उसको कैसे संभाले हमें समझ गहीं आता था, हमें लगता था स्वामी को देखते रहे, हमें लगता था हमेशा स्वामी के पास रहे अभी आप सुन रहे थे, साई का प्यार, जीवन आधार कारिक्रम आज इसके अंतरगत, भगवान बाबा के महा विद्याले के, अनंतपुर स्थित संकाय में सेवारत, सूश्री किरनबाला अरोरा जी के अनुभवों का आठवा भाग प्रस्तुत किया गया था उनसे वारतालाब कर रही थी टीम रेडियो साई की वरिष्ट सदस्या, श्रीमती करुणा सरूप मुन्शी जी ये भेट वारता, 25 मैं सन 2012 में रेकॉर्ड की गई थी अब प्रस्तुत है, अवतार वानी आज हम भगवान द्वारा हमारे साई विशय पर उनके उद्गार सुनेंगे बहुत से लोगों से मैंने कहा स्वामी ठैंक्स बोलते हैं मैंने कहा, मैं कोई बाहरी व्यक्ति नहीं हूँ, मैं तुम्हारा अपना ही हूँ गैरों से ठैंक्स बोलते हैं, अपनों से कोई ठैंक्स थोड़े ही बोलता है तुम्हारी मा तुम्हें खाना देती हैं मा ठैंक्यू कोई बोलता है क्या जब दूसरे के घर जाते हैं, तो खाना परोसने पर ठैंक्स अम्मा बोलते हैं मैं पराया नहीं हूँ इसलिए कोई ठैंक्स मत बोलो अधिकार पूर्वक मुझसे बोलो तब जाके मेरे स्वामी, मेरे स्वामी कहते हुए मुझे अधिकार पूर्वक अपना ही समझो तब तुम्हें सब प्रकार के अधिकार प्राप्त हो जाएंगे लेकिन तुम लोग उन अधिकारों के लिए नहीं लड़ रहे हो तुम्हारी भ्यांतियों के कारण, तुम्हारे विचारों के कारण, तुम्हारी दुर्भुद्धी के कारण, तुम्हारी बुरी सोच के कारण, तुम्हारी दुर्भावनाओं के कारण, तुम्हारी दुर्भावनाओं के कारण, तुम्हारी दुर्भावनाओं के कारण, अवतार वानी आज आपने श्री भगवान की मधूर वानी में हमारे साई विशय पर उनके उद्गार सुने साई प्रेम वानी भगवान श्री सत्य साई वाबा का दिव्य संदेश अब हिंदी में रेडियो साई के हिंदी प्रसारण साई प्रेम वानी में एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे लोकपरी कारिक्रम प्रेमा वतार श्री सत्य साई में सत्यम शिवम सुन्दरम पुस्तक से लिएगे उन अलोकिक प्रसंगों को सुनने जा रहे हैं जने में प्रशान्ती निल्यम के निर्मान के बाद के वर्षों में मनाय जा रहे विभिन उत्सवों, कवी सम्मिलनों, संगीत समारों हों और विशेश तहत नवरात्री उत्सव का जीवन्त वर्णन किया गया है। इसके साथ ही बाबा द्वारा वैकुंट एकादशी के दिन अपने हाथों से अमरित का स्रिजन कर भक्तों को अमरित पान कराने के भी दुर्लब प्रसंगों का आनंद लेंगे। आईए सुनते हैं प्रेम स्वरूप भगवान के प्रेम और आनंद से भरे इन प्रसंगों को। वैकुंट एकादशी के दिन का महत्व निराला ही है। अनेक वर्षों तक बाबा ने इस दिन अपने हाथों से अमरित का उदभाव किया। और उसके बाद सब भक्तों में बांट देते। अन्य किसी भी देवाले में जो मिलना सके ऐसे दुरलब महाप्रसाद को वैकुंट एकादशी के दिन पुटपर्ती में बाबा के अमरित हस्त से हम सब पाते। सन 1958 की वैकुंट एकादशी के दिन बाबा त्रिवेंद्रम में थे। संध्य समय भक्तों के साथ वे वहाँ से साथ मिल के अंतर परिस्थित कोवलम समुद्र के किनारे बसे एक गाउं में पहुँचे। किनारे किनारे काफी दूर तक चल कर वहां की समुद्र तट की रेत पर बैठ गए और भजन करने की आग्या दी। स्वयम भी चार-पांच गीत काई, दस-बारह मच्वारे भी वहां आकर बैठ गए। बाबा ने रेत से कृष्ण कनहिया की मूरली धारे मुद्रा की श्री गंध से बनाई हुई अत्यंत सुन्दर कलाकृती जो एक मूर्ती थी वह स्रिजित की। एक भक्त को राधा कृष्ण की मूर्ती जडित एक सूनी की अंगोठी निकाल कर दी। फिर भजन हुए। बाबा जोर-जोर से ताल दे रहे थे। सभी भक्ती की पुनीत गंगा में डूबे हुए थे। अचानक एक विशेश सुगंध से सभख्त चेतन हुए। निश्य ही वो मृत्ती लोग की सुगंध नहीं थी। किसी सुपरिचित पोष्प एत्र की भी वो सुगंध नहीं थी। तब बाबा ने कहा कहा देख रहे हो यहीं से इन ही हाथों से सुगंध आ रही है। और समीब बैठे लोगों को हाथ का स्पर्श कर देखने की भी आग्यां थी। स्पर्श कर देखा तो कुछ चिकना सा था। सुगने पर स्वर्गी यह सुगंध थी। तब बहुतों को ध्यान आया कि उस दिन श्री रंग में वैकूंट द्वार खुलता है। यह उनके लिए भी द्वार खुलने पर अमरित मिलने का ही चिन्न था। बाबा ने अपने दोनों हाथों को जोड़ पहले से ही जहरते अमरित को एक चांदी के प्याले में भर लिया। प्याला भरने पर एक एक चम्मच अमरित अपने हाथों से प्रत्येक के मुख में डाला। भगवन नाम संकीरतन सुनने के कौतुहल से आए उन मचवारों को भी उस अमरित की प्राप्ति हुई। उस अमरित का स्वाद अवर्णनी था। केवल मधुर सुगंध मात्र ही नहीं। उसके विशे में व्याख्या करने लगें तो मौन ही रहना पड़ता है। अनुभव ही भाशा बन जाती है। आनंधी वर्णन की प्रस्तुती बन जाता है। नूतन वर्ष के दिन बाबा मीठा शर्बत तयार करवाकर उसमें अपने हाथों से निर्मित स्वादिस्ट सुगंधित पदार्थों को मिलाकर भक्तों में बाढ़ते। मकर सकरांती के दिन प्रशांती निल्यम की गायों का श्रिंगार कर उनको रेश्मी वस्तरों से सुसजित कर धोल बाजयादी वादियों के साथ जिलुस निकलवाते। पुटपर्ति के किसानों का शुब दिन, जबकि गुल बनाने के लिए गन्ने का रस निकाला जाता है, वे सब निल्यम में आकर बाबा के दर्शन करने के पश्चाथी, भट्टी जलाकर गन्ने का रस गरम करते। प्रार्थना मंदिर के पूर्व की ओर इस्थित मंडप में प्रवचन, संगीत, कवी सम्मेलन आदी आयोजिनों के लिए व्यवस्था की जाती। पूलों के बाणों को एक पंक्ती में रख कर, उनमें लगाए पटाकों को एक साथी सुलगा कर, हस्ते हुए सबको हर्शित करते। भक्तों के बच्चों को स्वयम पटाखे भांट कर सबको आनन्दित करते। उन दिनों प्रशान्ति निल्यम में प्रति वर्ष तीन महुत्सव विशेश रूप से मनाए जाते। नवरात्र, महाशिवरात्री और बाबा का जन्म दिवस। तिथी और नक्षत्रों की गर्णना कर, भिन भिन समधसर में भिन भिन तारीक के दिन पंचांग रिती के अनुसार बाबा का जन्म दिवस। मनाने में भगतों को कठनाई होगी, इस कारण प्रति वर्ष नौंबर की 23 तारिक को ही जन्म उत्सव मनाया जाता है। नवरात्र का उत्सव अत्यंत वैभवपुर्वक बाबा के सानिध में ही मनाया जाता। उन दिनों में प्रति दिन प्रातह संध्या दोनों समय भजन पूजा आदी होते। दिन के समय पुष्पों से अलंकरित एक फूलों का वहन जैसा बनाया जाता। वो पालकी में बाबा का जुलुस निकलता। विजया दश्मी के दिन राम पूजा यथा विधे की जाती। बाबा ही आदी शक्ती हैं ये तत्व भक्तों ने भली प्रकार समझ लिया। दोनों समय महिलाओं द्वारा देवी पूजा के निमित कुमकुम अर्चन विजया दश्मी के दिन शिर्डी बाबा का अभिशेक संगीत नाटक आदी द्वारा सरसुती जी की आराधना आदी का भी आगे जाकर नियमित कारिक्रूमों में समावेश हो गया। उन दिनों के नवरात्र के उत्सव का एक चित्र सन 1958 दशहरा महुत्सव की निमंत्रन पत्रिका को देखें तो इस्पस्ट हो जाता है। प्रथम दिन प्रातहकाल में प्रशान्ती पता का उत्सव होता सब भक्त सनान कर शुद्ध वस्त्र पहन कर भगवान के इस्मरण में प्रेमानन से लीन हो उस कमल चक्र को घेर कर क्रमानुसार खड़े होकर मुख्य मंडप की उर देखते हुए बाबा का ध्यान करते। बाबा सब को दर्शन देकर अभय हस्त से सब को हर्शा कर भक्तों द पताका का गूड अर्थ समझा कर नादस्वर, बैंड, शहनाई और घंटा घोश के मद्ध निल्यम के उपर इस्थित ध्वजा स्तंभ पर पताका लह राते। कुमकुम पूजा, दुवितिया, तृतिया, तृतिया, तित्री से प्रारंभो कर दश्मी तक चलती। गीता पा कारिकरम में समाच सेवा भी सम्मिलित रहती। अर्थात इस दिन सभग, श्रिमंत या धनवान, साधारन और निर्धन का भेद भाव भूलकर निल्यम के चारों और के रास्तों की सफाई करते। संध्या समय सेवा धर्म पर बाबा का प्रवचन होता तथा उनकी आग्यां से अन्य लोगों के भी प्रवचन होते। तृतिया का दिन बच्चों के लिए सुरक्षित होता। दिन भर लिखाई पढ़ाई, खेल, नाटक, नृत्य भजन, आधिका आयुजन होता। समीप के चार-पांच ग्रामों से भी नन्हे-नन्हे बच्चों सहित, पंड्री भजन के जुन, प्रशान्ति निल्यम में आकर जूम कर निर्ति करते। शाला के बच्चे, NCC तल, अपने-अपने शारिरिक चमतकार, पंजुन रित, बैंड, आधि द्वारा, बाबा को अपनी भेंट, अरपित करते। संध्या समय, बच्चे, अपनी माता के समान, बाबा के सम्मु से प्रोत्साहन देकर, उनके तुटियों को सुधार कर, उनके मंच पर आने के भहे का निवारन करते। बाबा बड़ी सहज रिति से उनकी गलतियों की ओर उनका ध्यान न दिलाते, बलकि उनकी छोटी-छोटी कुशलता युक्त कृतियों की प्रचूर प्रशंशाही करने वाली साई माता का वातसल्य अवर्णनी है। अंत में रंग मंच पर प्रस्तुत हुए प्रत्येक बच्चे को उसकी उम्र, बुद्धी के अमसार, अपने हाथों से पारितोशिक प्रदान कर बाबा उन्हें आशिरवात देते। मा बच्चों के उस प्रेम पूर्ण मिलन को देख, हम सब बड़े क्यों हो गए, ये मीठा अपसोस सब बड़ों के मन में उठ जाता। चतूर्थी के दिन कविसम मिलन होता। संस्कृत, तेलुगू, तमिल, कन्नल, अंग्रेजी आधी भाशाओं में भक्तो द्वारा रचि प्रसाद रूप में पारितोशिक प्रदान कर संतुष्ट करते, कविम कविनाम बने बाबा के समक्ष, उनहीं की देन अपनी प्रतिभा का प्रदशन करने का सुवसर पाने वाले सब धन्य ही हैं। नौरात रोद सौ के संदर्म में दो-तीन दिन संध्या समय बाबा भक्तों को संबोधित कर भाशन देते। इस प्रकार पाए ज्यान धन को लेकर भक्त स्वग्राम लोटकर उनका मनन कर उनके अनुसार ही अपनी नित्य जीवन चरिया उननत पत पर ले जाने में समर्थ होते अनेक सरल, उद्देश शिपून एवं सुलव युक्तियों को वे बाटते। शष्टी और अस्टमी को मीरा भजन तथा व्रिंदावन भजन आदिके कारिकरम उनही संप्रदायों के प्रतिनिधियों द्वारा चलते। इस नाम संकीरतन के अम्रित का रसास्वादन प्राप उस दिन प्रशान्ति निलियम विशेश आनद उत्सव व उत्साह से शुभायमान होता। चार-पांच हजार लोगों को पवित्र भोजन प्राप्थ होता। तथ पस्चात एक सहस्र से अधिक निर्धन तथा असहायों को बाबा के दिव्य हस्त द्वारा ही वस्त्रादी का दान होता। बाबा के ही निर्णे से किसी को धोती तो किसी को साड़ी दी जाती। उन सब को अलग-अलग बैठा कर प्रत्येक को नाम से बुला कर दान दे कर संभाशन भी कर हर्शित किया जाता। मैंसूर से आए एक इंजीनियर ने एक बार बाबा से प्रशन कर ही लिया। ऐसे व्यभवशाली अन्नदान, वस्त्रदान आदि को पत्रिकाओं में क्यों प्रकाशित नहीं करवाते। उनको बाबा ने बड़ा गहरा उत्तर दिया। कि आपका प्रशन तो बहुत ही अच्छा है। अपना परिवार अपने घर आकर भोजन करे तो पत्रों में ये समाचार क्यों छापा जाए। ये उत्तर सुनकर ये पाबा अन्य बाबाओं की तरह नहीं है। वरन सब स्वामि की बुद्धी ठीक करने आये हुए प्रभू है। ये तथ सब ने जान लिया। अन्य संतरपन के दिन बाबा अत्यंत उत्साह पूर्ण दिखते। एक जगा खड़े नरह कर वे उस दिन सब को अन्वरत कारे करते रहने की प्रेणा देते। रसुई की देखभाल वे स्वैम करते। खाने के लिए लोगों को पंगत में बैठा कर स्वैम ही प्रत्येक पत्तल पर मीठी बूंधी परुस्ते। अपनी औशिधी रूपी वानी दिश्टी के प्रकाश एवं कर कृपा को भी बाबा उस दिन मीठी बूंधी के साथ ही यतेश्ट रिती से परुस्ते। उस का मुख्यकारण अज्ञान ही है और आत्म ज्ञान ही उनकी चिकत्सा है। दिन दलुतों का समुह देखकर वे उसे श्रिष्टी की विवितता मातर ही मानते। ऐसे लोगों को बाबा भोले बुद्धि रहित तथा उचित मार्ग दर्शन के अभाव से ग्रसित मानते। श्रिक कस्तुरी जी लिखते हैं कि मुझे भले भाती स्मरन है एक बार प्रशान्ति निल्यम के सामने बांधे गए सब तोरण आदी बारिश में भीग कर तता फट कर कांती हीन हो गय थे। उसे देखकर बाबा ने हम सब को रात के दस बजे बुला कर भिन भिन वर्ण के अंकृत करने की आग्यादी हम मेंसे एक दो व्यक्तियों ने नागभौं सी कोड़ कर पूछा कल क्या विशेश बात है स्वामी गरीबों को अन नहीं तो प्रदान करना है बाबा ने तुरंथ ही कुछ क्रोधित दिखाई देते हुई कहा इससे अधिक विशेश और क्या चा संचय वर मलिंता को धो डाला बाकी दिनों में संगीत के समारो होते गायन क्लेरियोनेट वादन नादस्वरगान आदी होते बाबा के स्वैम कर्ण प्रिय गीतों के गायक होने के कारण सब अपनी अपनी कला कुशलता की परिख्षा देने को उचसाहित वर आतोर रहते शेश प्रकार के अविशेक पूजा आदी होते पूरे नौ दिन महिलाएं विने विश्वास युक्त पूजा कर अर्चित किये हुए कुम-कुम एवं अपने अंतरंग में पल्लवित भक्ति के पुश्पों को उस दिन बाबा से स्विक्रित कराकर बाबा के ही हाथो शर्ड के उत्सव के रूप में ही परिवर्दित कर देते। जैसाई राम। को भक्ति और श्रधा के स्तम्व से जोड दिया। ने संदेह ये भगवान द्वारा अगले अनेक वर्षों के लिए प्रशान्ति निलियम को संपून विश्व का आध्यात्मिक केंद्र बनाने की देव्यय योजना का शुरुवाती चरण था। जैसाई राम। अब प्रस्तुत है हमारा कारेकरम भजन सिक्षा। कक्षा में प्रस्तुत हैं भगवान बाबा के प्रिय भजन गायकों में से एक श्री रविकुमार सर एवं टीम रेडियो साई के प्रिय सदस्य श्री अनिरुद श्री निवासन जी। अरुनाचलाशिवा रेडियो साई भजन शिक्षा कारेकरम में आप सब का स्वागत है। आज की कक्षा के लिए हमने भगवान शंकर की बंदना करता हुआ ये भजन चुना है। चलिए अब इस भजन के बोल जान लेते हैं। अरुनाचलाशिवा अक्षय लिंगा आत्म लिंगा तेजोमय विग्रह लिंगा इह परसुख दायका इशा इह परसुख दायका आज की कक्षा के लिए इस भजन को सीशार पंचम शृती में गाया जा रहा है। जिसे काली एक भी कहते हैं। अक्षय लिंगा आत्म लिंगा अक्षय लिंगा आत्म लिंगा अक्षय लिंगा आत्म लिंगा ते जो मया विग्रह लिंगा ते जो मया विग्रह लिंगा इह परसुखदायका इशा इह परसुखदायका इह परसुखदायका इशा इह परसुखदायका इह परसुखदायका साई इह परसुखदायका इह परसुखदायका साई इह परसुखदायका Om Namah Shivaya Shivaya Namah Om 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 Arunachalashiva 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 Arunachiva लेकिन फिर भी हम इस भजन की पंक्तियों में नहित भावारत को समझने का प्रयास करेंगे यहां अरunachal से अभिप्राय है भगवान शिव से जो दक्षिन भारत के श्री तिरुवन्ना मलाई छेत्र में अरunachal इश्वर के नाम से जाने जाते हैं ऐसी पौरानिक कथा है कि युगों पहले भगवान शिव एक तेजो में अगनी स्तंभ के रूप में प्रगठ हुए जिसे आज हम अन्ना मलाई परवत के रूप में जानते हैं अरunachal शब्द दो शब्दों के सैयोजन से बना है अरun और अचल अरुण का अर्थ है लाल या तेज अचल का अर्थ है वो जो अचल है या चलायमान नहीं है स्थिर है अरुण का एक अर्थ संपूर्ण या विशिष्ट तह परिपूर्ण ग्यान भी है दक्षिन भारत में पंच महाभूतों पृत्वी, वायू, जल, अगनी और आकाश के माध्यम से भगवान शिव को समर्पित पाँच मंदिर है अरुणा चलेश्वर नामक ये मंदिर उनमें से अगनी या तेजस का दियोतक है ऐसी मान्यता है कि यहाँ पर भगवान शिव अ उसे प्रार्थना की कि हे प्रभू इस अगनी स्तंब को विलुप्त मत कीजिए आप यहीं पर बने रहिए ताकि मनुष्य को पीढ़ी दर पीढ़ी ये अनुभूती हो सके कि आप सदैव उसके साथ बने हुए हैं उनकी प्रार्थना सुन वो अगनी स्तंब शांत हुआ और ठंडा होकर अरुनाचल परवत के रूप में स्तित हो गया एक ऐसी भी मान्यता है कि कैलाश परवत पर भगवान शिव का वास है परन्तु अरुनाचल परवत स्वयम भगवान शंकर जी ही हैं सत्युग में ये परवत अगनी स्तंब था त्रेता युग में ये नीलम का बन द्वापर युग में ये स्वर्ण का और अब कल युग में ये पत्थर का बन गया है सन 1973 की शिवरात्री पर दिये गए अपने संबोधन में भगवान बाबा ने शिव का अर्थ बताते हुए कहा शिव का अर्थ है करुनामय, मंगलकारी इसी कारण भगवान शिव के किसी भी नाम से पहले श्री नहीं लगाया जाता है अवतारों के नाम के आगे श्री लगाया जाता है क्यूंकि उन्होंने इस नाशवान शरीर को जगत कल्यान हेतु धरन किया अक्षय का मतलब है जो कभी नश्ट नहीं होता, जो आदी और अंत के परे हो आत्मा हमारा निर्गुन स्वरूप है और लिंग उसी आत्मा या भगवान का प्रतीक है सन 1979 की शिवरात्री के अवसर पर बाबा ने बतलाया था कि जैसे ओम या ओंकार शब्द के रूप में भगवान का प्रतीक है, वैसे ही लिंग ईश्वर के साकार रूप का प्रतीक है और वो गुणातीत अर्थात सभी प्रकार के गुणों से रहित है अन्ततो गत्वा इस लिंग में ही ये सारा संसार और ये संपूर्ण स्रिष्टी लै हो जाती है, अर्थात विलीन हो जाती है समस्त साकार रूप आखिर में निर्गुन रूप में विलीन हो जाते हैं शिवतत्व सभी नाम रूपों तथा व्यक्ति और अस्तित्व के लै होने का द्योतक है इस तरह से लिंग, स्रिष्टी के निर्मान एवं विलै का प्रतीक है भगवान ने समझाया कि आत्म लिंग या ज्योतिर लिंग उस और संकेत करता है जो आत्म ज्योती के रूप में दिव्य रूप से हर प्राणी में विद्यमान होती है जब हमारे अंतर्मन में इस तरह के ज्यान का प्रकाश उजागर होता है सन 1974 में शिवरात्री के दिन बाबा ने लिंगोत्भव के दौरान इसी आत्म लिंग का श्रजन किया था जिसके भीतर दिव्य ज्योती अपना रंग बदलते हुए दिखलाई पड़ रही थी तेजो मय विग्रह लिंगा तेजो मय यानी तेज से परिपून और विग्रह मतलब मूर्ती अता इस पंक्ती में हम भगवान शिव की दिव्य तेज स्वरूप अगनी स्थम्भ के रूप में प्रगट होने के लिए वंदना करते हैं इह पर सुखदायका साई इह पर सुखदायका मतलब इह माने यहां अर्थात इस भौतिक जगत में जब हम मनुष्य रूप में सांस ले रहे हैं तब भी और पर मतलब हमारे शरीर त्याग के बाद भी आसान भाशा में कहें तो जीवन के साथ भी और जीवन के बाद भी हमें सुख प्रदान कर सकने वाले भगवान शिव को प्रणाम यहां इशा से तातपर शंकर भगवान से है भगवान ने इश या इशा शब्द की व्याख्या करते हुए कहा है कि इश का अर्थ है सकल एश्वर्य संपन्न अर्थात हरेक प्रकार के सुख प्रदान कर सकने वाले प्रभू चलिए यहां भगवान बाबा के एक महानतम भक्तों में से एक जापान में रहने वाले प्रवासी भारतिये श्री रूको हीरा जी के अनुभव पर गौर करते हैं हम पाएंगे कि कैसे उन्हें शिवावतार भगवान बाबा ने एक शिवरात्री के दिन भौतिक जगत से परे भी सुख शान्ती के लायक योग्य बना दिया श्री रूको जी वरतमान में अंतर राष्ट्रिय श्री सत्यसाई सेवा संगठन की जोन B इकाई के सहियों जख हैं जिसके अंतरगत एशिया, मद्धिपूर्व स्थित खाडी के सभी देश और अफ्रीका स्थित अस्सी देश आते हैं हीराजी देव योग से इस भौतिक जगत में सभी सुक्सुविधाओं से संपन्न हो गए थे जीवन में जो सुक्सुविधाएं इंसान अरजित कर सकता है वे सब उनके पास थी इतना सब होते हुए भी वे बहुत विनम्र सभाओं के हैं एक दिन भगवान बाबा के अग्रगण्य भक्तों में से एक श्री खूप चंदानी जी ने हीराजी से जाबान की राजधानी टोक्यो में एक साई सेंटर खोलने अरथाद श्री सत्यसाई सेवसंगठन की एक समीती या भजनमंडली खोलने का आग्रह किया हीरा जी अपनी व्यस्तता के चलते पूरे मन से राजी नहीं हो पा रहे थे लेकिन श्री खूप चंदानी जी ने उन्हें इस सत्यसाई केंद्र का समयनवयक भी घोशित कर दिया श्री हीरा जी अतीत में उस दिन को याद करते हुए कहते हैं कि तब अनिच्छा पूर्वक ही सही मैं इस विशाल विश्वसाई परिवार का हिस्सा बन गया और उस दिन से दिनों दिन स्वामी को जानते समझते हर दिन रोमांचक और भगवान की असीमित शक्ती और कृपा वरिष्टी का दियो तक ही रहा है टोकियो में समिती की स्थापना हो जाने के बाद एक दिन संदेशा आया कि स्वामी ने शिवरात्री के दिन सभी केंद्रों और भजन मंडलियों को शाम 6 बजे से सुबा 6 बजे तक 12 घंटे तक अनवरत अखंड भजन का आयोजन करने को कहा है हीराजी ने अखंड भजनों का आयोजन अपने निवास स्थान पर करना सुनिश्चित किया और 200 के लगभग आमंत्रन टोकियो शहर में भेज दिये लोगों को उनके घर शिवरात्री समारों में शामिल होने के लिए शिवरात्री के दिन दफ्तर में हीराजी को काम निप्टाते निप्टाते बहुत समय लग गया और वे 6 बजे की लगभगी घर पहुँच पाए वहाँ उन्होंने देखा कि कोई भी नहीं आया है लोग बाद में आएंगे ऐसा सोच कर उन्होंने भजन गायन शुरू कर दिया उन्होंने अब तक जीवन में कभी भी भजन नहीं गाया था सुनते सुनाते दो तीन भजन ही उन्हें आते थे तो वे उन्हें ही बार-बार गाते जा रहे थे गाते गाते घंटों बीट गए और उनका गला बैठने लगा हार्मोनियम बजाते बजाते हाथ दर्द करने लगे थे लेकिन भजनों में अभी तक कोई भी नहीं आया था तब उन्होंने मन ही मन स्वामी से कहा स्वामी यदि आपकी यही इच्छा है तो यही सही मेरा तो इतना ही सामर्थ है अब मैं सोने जा रहा हूँ तब ही फोन की घंटी बजी चूकि वे वहाँ अकेले थे सो वे ही फोन उठाने गए लेकिन उन्हें फोन पर किसी महिला के द्वारा भजन गायन का स्वार सुनाई दिया कुछ समय तक वे उसे मंत्र मुगधो सुनते रहे और फिर फोन कट गया ही राजी कहते हैं कि उस भजन गायन की ध्वनी ने उन्हें उर्जा से भर दिया और वे भाववे भोर भी हो गए थे फोन पर भजन की ध्वनी सुनते हुए उनकी आखें भी भराई थी वे पुना भजन गाने लगे और गाते गाते कब सुबह के छे बज गए उन्हें पता ही नहीं चला सुबह उनके भाई ने आकर दर्वाजे पर दस्तक दी और तब हीरा जी ने भजन का समापन किया उन्हें खुशी थी कि वे इस आयोजन को कुशलता पूर्वक संपन न कर सके जब वे सुबह जल्पान करने बैठे तो उन्हें नाशते में मांसाहर खाने का मन नहीं किया वे भूखे तो थे लेकिन वे मांसाहर नहीं ले पा रहे थे उन्हें लगा कि शायत वे कल से उपवासे हैं इसलिए उन्हें भूख नहीं है बाद में खालेंगे सोचकर वे केवल चाय पीकर उठ गए फिर आदतन उन्होंने धुम्रपान करने के लिए जैसे ही एक सिग्रेट जलाई तो धुएं के कारण उनकी जीब जलने लगी और मुँ में अजीब सा कड़वापन लगा और वे सिग्रेट का सेवन नहीं कर सके बाद में दोपहर और रात्री भोजन के दोरान भी जब वे मानसाहर ग्रहन नहीं कर सके तब उन्हें एहसास हुआ कि स्वामी की ग्रुपा से वे निरामिश लोगों की श्रेणी में आ गए है और उनका मांस मदिरा इत्यादी का सेवन सदा के लिए छूट गया इस प्रकार उन्हें ग्यात हुआ कि कैसे एक ही रात में उनकी जीवन शैली में एकाएक परिवर्तन आ गया है जैसे जैसे समय बीटता गया उनको उनके व्यापार में बहुत ज्यादा मुनाफ़ा हुआ उनके व्यापार की सफलता के कारण सन 2010 में भारत सरकार ने उनको प्रवासी भारतिय सम्मान से पुरस्कृत किया हीरा जी कहते हैं कि बाबा ही बिजनिस के मालिक हैं इसलिए व्यापार करना ही मेरे लिए साधना बन गया बिजनिस में भगवान की कृपा को महसूस करना ही व्यापार का ध्ये बन गया श्रीमान हिराजी ने व्यवसाय के हर छेत्र को अध्यात्म से जोड़े रखने की कला को सीख लिया इसलिए स्वामी ने न केवल उन्हें व्यापार में नफे के रूप में अपरोगष रूप से आशिरवाद दिया बल्कि उनकी आध्यात्मिक उन्नती भी सुनिश्चित कर उन्हें परोगष रूप से भी अनुगरहीत किया सन 1966 में जन्मोत्सव के दिन दिये गए दिव्व संभाशन में स्वामी कहते हैं ओम ध्वनी आकाश के तारों के हिलने से उत्पन्न होती है ये ध्वनी या नाद तब उत्पन्न हुआ जब स्रजन की इच्छा या आकार लेने की ख्वाहिश निराकार के अंदर उत्पन्न होई जब भी कहीं किसी भी प्रकार की कोई भी हलचल होती है भले ही वो कितनी ही नगणने क्यों न हो वहाँ ध्वनी या नाद उत्पन्न होता ही है हमारी पलकों के जपकने पर भी एक ध्वनी निकलती है भले ही हम उसे सुन न पाएं पर नाद होता अवश्य है इसी प्रकार जब पंच महाभूत आपस में मिले और स्रिष्टी की रचना हुई तब भी नाद उत्पन्न हुआ था उसी नाद को ओंकार या प्रणव ध्वनी या प्रणव नाद कहते है ओम स्रिष्टी का बीज है ओम से ही स्रिष्टी का निर्मान हुआ और ओम से ही संचालन भी हो रहा है ओम ही स्रिष्टी की शक्ति एवं बल है हर प्राणी का प्राण है जैसे हार्मोनियम बजाते समय भाथी से निकलने वाली हवा परदों के दबाय जाने के कारण उनसे निकल कर सरगम की ध्वनी उत्पन्न करती है ठीक उसी प्रकार ओम ही इस रिष्टी में उत्पन्न होने वाले हर प्रकार के नादसवर का मूल है इस मर्म को समझकर हमें ठीक से ओंका रोच्चारन करने का अभ्यास करना चाहिए नमस शिवाय एक पंचाक्षरी मंत्र है कहा जाता है कि ये मंत्र स्वयम साक्षाद भगवान शिव का ही स्वरूप है नमः से एक अभिप्राय और निकलता है कि मेरा नहीं तो इस भाव से देखने पर नमः शिवाय का अर्थ निकलता है हे भगवान शंकर ये सब कुछ भी मेरा नहीं बलकि आपका ही है तो चलिए इनी भावनाओं से ओत्प्रोथ होकर हम इस भजन को एक बार पुना दोराते हैं प्रुनाओ चल baw सिवन के रेने का नेसमे कर दोराते हैं प्रुवनाओ चल शिवन नेडियों के जिए कि लित रेने हैं सेख्यं प्रुनाओ चल सिवन अरुचैмат के लिंद यंद आरते हैं noki जएकी क BRAH शिए ए DAG, चाहिए हम धनलिम, आमरिय में कर दो कर दो कुछा है Mr. sudi तरव में लिंग कर दो नहीं Master so शबरि लिए एँ भालिय में 27 आमरिय में स Κाहर्श है तिरे जो मया विक्रह लिंगा कि हापर सुखतायका साइब परसुखतायका परसुखतायका पाक्षए लिंगा, आर्म लिंगा इप्रभर लिंगा तेजामया विकरह लिंगा तेजामया विकरह लिंगा तिह परसुकदाय काहिशा इह परसुक दायकार इह परसुक दायकार साहीर इह परसुक दायकार इह परसुक दायकार आए एक दित रıkनाश Om Namah Shivaya Shivaya Namah Om Namah Shivaya Shivaya Namah ओम्नमशिवाय शिवाय शिवाय नमा इसी के साथ हमारे आज के भजन प्रशिक्षन के कारेग्रम का अब समापन होता है हमें आशा है कि आपको आज की कक्षा पसंद आई होगी हम शेग्री एक और भजन लेकर आपके सामने उपस्तित होंगे तब तक के लिए हमें आज्या दें जै साहिराम इसी के साथ हमारे साई प्रेम वानी कारेग्रम का समापन होता है उम्मीद है हमारा आज का कारेग्रम आपको पसंद आया होगा अपने सुझाओं को हम तक इमेल या वाटसाप द्वारा जरूर भेजें हमारा पता है एवं हमारा वाटसाप नंबर है 9393 258 258 93 258 258 हिंदी भाषा में हमारी ये सभी प्रस्तुतियां यूट्यूब पर भी उपलब्ध है इन्हे वहां देखने सुनने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल रेडियो साई हिंदी को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव देना ना भूलें हमारी वेबसाइट पर हमारे कारेक्रमों को अपनी इच्छानुसार सुनने के लिए आप रेडियो साई.org स्लाश हिंदी पर इनको डाउनलोड भी कर सकते हैं फूल तो बहुत हैं बगीचे में पर गुलाब की बात अलग है सिंदिगियां तो बहुत मिलेंगी शोर मचाने को पर साई की आवाज बनने में बहुत अलग है भगवान के चर्णों में हमारी श्रद्धा और भक्ति दिन प्रति दिन बढ़ती जाए इसी प्रात्ना के साथ हम साई प्रेम वाने को विराम देते हैं धन्यवाद जय साई राम